नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग 7 सब्टमबर 2022 के डेली न्यूस अनलिसिस और एडिटोरिल अनलिसिस में आपका स्वागत है कौन-कौन से important news और डिटोर डिसकस करेंगे तो शेक हसीना जी जो की बांगलादेश की honorable prime minister है वो इंडिया के अंदर आई है मोधी जी के साथ इनकी बात चीत हुई है मोधी जी देखें यहां पे कहते हुए नजर आ रहे हैं कि एंटी 1971 forces से इंडिया पांगलादेश मिल के आना रहे है तो शेक हसीना जी ने यहां पे क्या बोला मोधी जी ने यहां पे क्या बोला इसके बारे में बात करेंगे अरली रिजिलिशन अफ तीस्ता अधर इश्यूस की बात की गई फिर भाया EWS quota concerns economically weaker sections के लिए जो quota introduced किया गया 103rd समिधान संशोधन के दौरा कि उसके respect में केंदर की सरकार राज्य की सरकारों से अपना response मागा है सुप्रीम कोर्ट में इसके बारे में बात करेंगे फिर सतलज यमुना लिंक कैनाल ये matter decade से चला रहा है 1960 से चला रहा है पंजाब के अंदर सतलज यमुना लिंक कैनाल बनने नहीं दिया रही है हरियाणा वाले अपनी बना चुके हैं सुप्रीम कोर्ट बार बार पंजाब से बोला है कैनाल बनाओ पंजाब की सरकारों के अंदर इतनी हिम्मत ही नहीं कि वो कैनाल बना पाए क्या है मुद्धा एक बार फिर से थोड़ा रिपीट कर लेंगे disabled IPS candidate बेसिकली IPS में एक आपको प्री कंडिशन है कि आपका फिजिकली फिट होना ज़रूरी अगर आप disabled हो कोई category का disabled हो तो आप IPS जोइन नहीं कर सकते तो सुप्रीम कोर्ट ने यहां पर पूछा है कि अच्छुली सुप्रीम कोर्ट में एक एड़ोकेट ने पैचीशन डाले और यह बोलाए कि इसराइल के अंदर और भी बहुत सी कंट्रीज के अंदर इन फैक्ट हमारे देश की कुछ राज्य की पुलिस के अंदर कुछ specific departments में disabled IPS officer या फिर disabled police taş नहीं मूला चाहि तो IPS क्यों मना करता है इसके बारे में बात करेंगे फिर बहँ है जॉयंट military ड्रिल्स हुए इसट रश्या में इसकके बारे में बात करेंगे श्री लंका की human rights record को लेके eigenlijk कारिकल इसके बारे में बात करेंगे फिर editorial में 7% प्लस annual growth rate के respect में एक article है यह देखेंगे फिर जो विजिन्जम port बनाया गया है आपका South में विशाका पत्नम में इसके बारे में यहाँ पर बात करेंगे फिर आगे एक trial by fire करके एक article है जिसमें Liz Trust जो की अभी United Kingdom की PM मनी है इनके सामने क्या क्या challenges है इसके respect में बात कर रखी एक और आर्टिकल है इसी के comparison में इसी के reference में Liz Trust tells us about Britain तो what Liz Trust tells us about Britain तो यह मैंने डिसकस नहीं किया इसको मैंने आप इसकिप किया है चुकि सारे articles नहीं डिसकस किया जाते हैं बहुत ज़दा हो जाता है यह लेकिन यह लिस्ट्रस वाल आटिकल जरूर डिसकस करूँगा फिर भई वुमेन को क्या क्या प्रॉब्लम किस प्रकार की domestic drudgery जहिलनी पढ़ती है इसका एक live example यहाँ पे दिया है इसे खतम किया सकता है इसके बारे में बात की गई इसको देखेंगे road to good infrastructure गांदर प्रदेश की सरकार की जो नई logistic service बनी है जो logistic policy बनी है उसके बारे में आब बात की गई इसकी वर्म देखेंगे वो visual flight rules को relate के इसके बारे में अगर समय मिला तो यहाँ discuss कर लोगा नहीं तो एक अलग से वीडियो बना दुगा तो इतने topics आपके साथ discuss करने वालों word of the day देख लेते हैं marooned marooned मतलब in a place that you cannot leave एक ऐसा स्थान जिसको छोड़ना मुश्किल है जैसे for example the sailors were marooned on a desert island एक desert island पे मरूनते समुंदर के बीच में कैसा island जहां पर ना खाने को ना पीने को वहाँ पर फस गए कोई मदद करने नहीं आ रहा है इसको आप बोलता हो बरूल आगे बंद स्पहले वीडियो पे लाइक का बटन दोसको चैनल कब तक share और सब्सक्राइब नहीं कर लिजें instagram पे फॉलो कर लिजे टेलिग्राम गूप जोन कर लिजे instagram पे आपके साथ जोड़ने कोशिश करता हूँ टेलिग्राम गूप पे आपको lecture की पीडियो और lecture के notifications मिल जाएंगे ज़ाद से ज़ाद लोग सा lecture को share करें पहली news gs paper 2 इंडिया और नेबर हुट रिलेशन्स में बांगलादेश पीम फेवर्स अरली सॉलिशन फॉस तीस्ता अधर इशूस बाई इंडिया और बांगलादेश को अपने सारे bilateral issues को resolve करना चाहिए तीस्ता को लेकर ऐसा प्राइम मिनिस्टर श्रेक हसीना जी ने बोला है हलाकि यहाँ पे तीस्ता इशू अभी resolve हुआ नहीं थे क्योंकि तीस्ता इशू काफी sensitive इशू है बंगाल में काफी बवाल मत जाएगा bilateral talks हो यहाँ पे शेक हसीना जी नरेन मोदी जी के बीच वे ओवर ओल बंगलादेश ने बोला है इंडिया के लिए कि इंडिया इनका most important closest neighbor है चववन common rivers है इंडिया बंगलादेश के वीचे 4000 किलो मेटर का border है बताई इंडिया का सबसे बड़ा border कौन सी country के साथ लगता है दोनों साइट्स ने साथ agreement sign के railway science and technology space cooperation media water sharing को लेके ठीक है रही फिर यहाँ पर प्रधान मंत्री मोदी जी ने भी statement दिया कि इंडिया बंगलादेश के साथ रहे का anti-971 forces में हम मंगलादेश की लड़ने में मदद करें यहाँ बिसिकली हो सकता है पाकिस्तान की तरफ इशारा हो फिर भाई कुशियारा नदी को लेके यहाँ पे एक agreement हुआ है कुशियारा नदी से कितना पानी कौन निकाल सकता है इस फिर बाई इंडिया बंगलादेश के बीच में जो flood water related information sharing real time में वो यहाँ पे continue रहेगी ministry of railways in India और ministry of railways बंगलादेश ने agreement sign किया है तो बंगलादेश के railway जो personal है उनकी training इंडिया के अंदर कराई जाएगी फिर बंगलादेश की energy crisis में इंडिया मदद करेगा तो unit one of metri power plant 1320 megawatt super critical cold fight thermal power plant जो की बंगलादेश के खुलना division के रामपाल इलाके में setup किया गया है उसको इंडिया की मदद से बनाया गया है overall 2 billion dollar लगें इस power plant को बनाने में जिसमें 1.6 billion dollar की developmental assistance इंडिया की तरफ से आई है फिर दोनों sites ने inaugurate किया रुप्षा rail bridge जो की खुलना इन बंगलादेश को मोंगला पोर्ट के साथ connect करेगा और Indian border जो है पेटरा पोल पे उसको वेस्ट बंगाल में gate के साथ connect करेगा तो basically इंडिया और बंगलादेश infrastructure के through connect हो जाते हैं तो दोनों ही मिल्क के gateway तुर साओधी इस्टेशिया की तरह काम कर सकते हैं चुकि दोनों का ही border लगता है मायनमार और मायनमार नीचे बंगलादेश और बाकी साओधी station countries के साथ जुड़ जाता है तो एक trade corridor भी शुरू हो सकता आगे आने वाले समय में अगर मायनमार में stability rate रहती है इंडिया बंगलादेश trade के terms में connected रहते हैं वगर वगर फिर comprehensive economic partnership agreement से पाप के उपर भी यहाँ पर discussion हो रहा है जल्दी ही 2026 में बांगलादेश least developed country से developing country के status में आ जाएगा तो जैसे बांगलादेश officially एक developing country हो जाएगा least developed नहीं रहेगा तो बांगलादेश से आने वाले import जो के duty free Indian market में वो नहीं रहेंगे तो उस कंटेक्स्ट में भारत और बांगलादेश मिलके साइन करेंगे comprehensive economic partnership agreement आज आतना एगली नियूस के जिस पर टू इंडन जुडिश्री पॉपलेशिशन एससे इस इस एशी पॉपलेशन तो नहीं है इंडन जुडिश्री के रिस्पेक्ट में आप काम करेंगे और गौर्मेंट पॉल्सी एस से आसे सेंटर स्टेट टू एले एडेवली इस वोटा कंटर्स देखे एक सो तीन परसेंट इसने क्या बोला कि जो स्टी स्किन रिजर्विशन है जैसे स्ट के लिए 15 परसेंट स्ट के लिए 27 परसेंट इसके अलावा इसके अलावा 51% में से 10% और एकनॉमिकली वीकर सेक्षन के लिए कोटा बना दिया केंदर की सरकार ने अब इस बात को लेके सुप्रीम क पहुँच के बहुत से लौयर्स और यह आज नहीं पहुँचें 2020 में ही जो पतिशन दी वह सुप्रीम कोड में पहुँच गई थी अगस्त 2020 में एक तीन जज़ की वेंच ने बोला कि बहुत तीन ज़फ की बैंच इस पर्टिक्लर कोशन पर कोशन भी ड़िसाइड नहीं कर कर रहे हैं चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया यू यू ललित साथ यह इस बात की उपर बातचीत करेंगे जो एक सो तीसवा शंशोदन एक सो तीनवा संशोशन नहीं थर्ड Constitutional Amendment Act है जिसने economically 10% quota दिया है economically weaker sections को यह सही है या गलत है अब इस पे decision लेने से पहले इस Constitutional Bench ने केंदर की सरकार से, राजी की सरकारों से, petitioner से सबसे बोलाए कि अपने अपने जो भी valid legal point से put up करो और बताओ कि आपके साब से यह well amendment सही है गलत है तो अब देखिए क्या है ना केंदर की सरकार तो यह बोलेगी बोलेगी कि भाई यह amendment सही है और देखिए amendment सही भी है इंद्रा सानी judgment of 1992 का मैं आपको करक्स बताता हूं इंद्रा सानी judgment 1992 में बोला गया था कि reservation के लिए economic situation सही नहीं है ठीन तो economic basis में reservation नहीं दे सकते फिर इंद्रा सानी judgment ने यह बोला कि 50% से ज्यादा reservation क्लॉस नहीं करेगा और आर्टिकल 16 clause 4 के अंदर no promotion and reservation promotion में sorry no reservation in promotion मतब promotion के अंदर reservation नहीं होगा आप नौकरी लगते वक्त reservation ले लो लेकिन लोगरी लगने के बाद आपको promotion में reservation नहीं मिले कहाला कि आज की डेट में promotion में भी reservation एक्जिस्ट करता है यह बात आपको पता है तो अगर इंद्रा सानी judgment के वालेट होने की बात कर रही है तो भाईया reservation in promotion already implement हो रहा है केंद्र की सरकार की department में तो इंद्रा सानी judgment यहीं पर वालेट हो गया बट बायराल economic basis पर चुकि 10% यहाँ पर कोटा दे दिया गया है economically weaker sections के लोगों को तो इस context में क्या इंद्रा सानी judgment का violation है इस बात को लेकि पांच जच की सुप्रीम कोट की bench बैट के बादचीत करेगी मुझे बताई जब इंद्रा सानी judgment दिया गया था कितने जच की सुप्रीम कोट की bench थी नीचे comment box में लिख के बताओ तो अब इस चीज के उपर education होगा यहाँ पर क्या सही है क्या गलत है overall यह पांच जच की bench के decision देगी आगे आने वले समयम पता चलेगा केंद्र की सरकार openly बोल चुकी है कि भाई 10% quota economically weaker sections के आधार पर बहुत ज़ादा ज़रूरी है देश के लोगों के लिए ठीक है ना जो कि कहीं ना कहीं social factors तो देखे backwardness के लिए responsible है economic factors भी उतना ही responsible आज की rate में पैसा बहुत matter करता है ठीक है तो article 15 और article 16 को जो amend किया गया था economic आधार पर reservation लाने के लिए सही है या नहीं है इसके लिए 5 जच की bench decide करेगी इसके नहीं उस समय कि तीन जच की bench ने क्या बोला था It is the case of the petitioner that the very amendment runs contrary to constitutional scheme and no segment of available seats post can be reserved only on the basis of economic criteria मतब तीन जच बेंच ने बोला थे कि petitioners बोल रहे थे कि economic criteria के basis बाब reservation नहीं कर सकते तो basically एक substantial question of law है जिसको पांच जच की bench ये decide करेगी आगे चलते है इसका मैं थोड़ी history आपको बता जाता हूँ इस छोटे से कॉलम में इसकी history बात की गई और मेरे नाम के साथ दगराब यूट्यूब में सर्च मारेंगे तो मैंने वहाँ पे भी इसके respect में वीडियो बना रखी है 1986 में हुआ reorganization of Punjab और हर्याणा अलग हुआ तो भाई 17 जिनदी का पाना किवल पंजाब के पास नहीं हर्याणा के पास भी जाना चाहिए 1977 में land acquisition शुरू हुआ और बोला गया कि 214 किलमेटर की 17 जिमना link canal बनाई जाएगी इस link canal का 122 किलमेटर पंजाब के अंदर होगा 92 किलमेटर हर्याणा के अंदर होगा अब उबिसी बात है आप canal बनाऊगे तो canal के लिए जमीन खोदोगे तो जमीन लोगों की है तो लोगों से जमीन लोगे तो पंजाब के अंदर हर्याणा के अंदर लोगों से जमीन ली गई 1980 तक हर्याणा ने अपना portion canal का बना लिया लेकिन पंजाब ने अभी तक अपना portion नी बना है पंजाब लगातार overall सतला जेमिना लिंक कैनाल के construction को डिले कर रहा है 2004 कि अगर आप बात करो तो सुप्रीम कोट ने पंजाब को order कि कैनाल कंप्लीट करो इन फैक्ट अगर आप देखो तो पंजाब ने पास किये पंजाब Termination of Water Agreement Act 2000 चल इस particular act के दुरू पंजाब ने साफ साब बोल दिया कि भाई यह हमारे बस कि नहीं है सतला जेमिना लिंक कैनाल बनाना इन फैक्ट पंजाब के अंदर जो successive सरकारे नहीं उनका यह बोलना है कि अगर हम यह सतला जेमिना लिंक कैनाल बनाते हैं तो खालिस्तानी एलिमेंट्स को पुश मिलेगा जो प्रो मिलिटेंसी एलिमेंट्स हैं उनको पुश मिलेगा प्रॉब्लम हो जाएगी काफी बड़े स्केल का बवाल हो जाएगा पंजाब के अंदर पंजाब एक वाटर डेफिशेंट स्टेट है भले वो वहाँ पे चावल होगा होगा के शुगर के नुगा होगा के ग्राउंड वाटर से पानी खीच के खतम कर रहे हैं सस्टेनेबिल तरीके से पानी इस्तिमाल नहीं कर रहे हैं बट है तो वो वाटर डेफिशेंट ना, अभी एक वाटर स्टेट, डेफिशेंट स्टेट में से एक छोटा सा तुकड़ा अलग हो गया हरियाना, अब उस हरियानों को पानी देने के लिए प्रेजेंट पानी में से आप पानी खीचोगे लोग नाराज होंगे, तो इस कंटे से मिलेंगे और बैट के यहां पर बातचीत करेंगे, प्लस पंजाब टर्मिनेशन ओफ वाटर एग्रिमेंट एक्ट 2004 जब पास किया गया, तो पंजाब के अंदर वो फार्मर्स जिनकी जमीन चीनी गई थी 17 जवना लिंक कैनल बनाने के उनको लगा कि शायद हमारी जमीन ह में वापस मिल जाए, लेकिन सुप्रीम कोट ने इस पर्टिकुलर टर्मिनेशन ओफ वाटर एग्रिमेंट को गलत बताया, तो अभी तक वो जमीने भी डिस्प्यूटेड, आप सोचिए वो जमीने सरकार के अकूपेशन में है, ना वहाँ पे कैनाल बन रही है, और ना ही जमीने फार्मर्स को वापस मिल गई है, तो जो फार्मर्स उन जगों पे जिनकी लैंड थी, जो S.Y.L. के लिए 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 गई थी, वो भी बीच में अधर में लटक गए है, ना कैनाल बन रही है, ना वहाँ पे अग्रिकल्चर हो रहा है, काफी प्रॉब्लम यहाँ पे हो चुकी है, ठीक है, फिर अगर आप देखो, और यह मुद्दा यहाँ पे फिर से क्यों उठा है, देखी क्या है, कि अट और ने जनरल केके विनु गोपाल, ऑन बिहाफ ऑफ सेंटरल गवर्मेंट इन्हों ने बोलाए कि भाई, हर्याना के बार बार बुलाने के नहीं है, कि पंजाब के पॉलिटिकल लीडर्स आना नहीं चाहते, एक वज़ा यह है कि सतलज यमुना लिंक कैनाल पंजाब के अंदर एक बहुत ज़्यादा सेंसिटिव इशू है, कोई भी राज्सकार उसमें हाद नी डाली, सोची, सुप्रीम कोट स्पेसिफिक डाइरे सुप्रीम कोट को बोलना है कि इंटरनेशनल बाउंडरी डिस्प्यूट सौल हो जाते हैं, दुनिया भर में इंटरनेशनल वाटर एग्रिमेंट्स नेगोशियेट हुएं, ब्रोकर हुएं, तो क्या दो राज जी आपस में बैटके पानी की प्रॉब्लम को सुट आउट न नहीं ले सकती है कि वो सतला जीमना इलिंक कैनल बना दे, तो ये एशू तो देखें, लेंगर करने वाला है, ये इतनी आसानी से रिजॉल नहीं होगा, ऐसा मुझे लगता है, आपकी इसके बारे में क्या राय है आप बताईएगा, खासकर कोई पंजाब से अगर इस वीड कैंडिडेट्स, जो कि IPS में अप्लाई कर रहे हैं, अभी एगर आप सिविल सब्रिसिस का नोटिफिकेशन देखोगे, तो IPS में अप्लाई करने के लिए कुछ टम्सन कंडिशन से इंपोस कर रखी, तो disabled candidates, obviously यहाँ पे IPS के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, लेकिन सुप्रीम क आप इसराइली, American और Canadian forces को देखो, तो उन्होंने जैसे तैसे disabled को accommodate किया है, अभी इस प्रकार से accommodate नहीं किया, कि disabled को frontline भी लड़ने के लिए भेज दिया, बहुती जगह होती, जैसे कि cybercrime unit हो गई, headquarters में बैटके सारे टास्क को, you know, synchronize करना, manage करना, एक senior IPS officer, मानलो DGP का rank का head office में बैठा है, तो सबको manage कर रहा है, लेकिन इंडिया के अंदर होता क्या है, कि जैसे for example, अगर आपको DGP बनना है, तो promotions पाने के लिए, एक condition होती है, कि आपने on field को job करी हो, कोई sensitive assignment किया हो, जैसे कि for example, जब आप पोलिस में भरती हुए, तो sensitive assignment क्या होता है, किसी थाने य आपके लोग और adultery के बहुत प्रकार के cases आपके सामने आएंगे, लेकिन अगर आप किसी training institute में बैठे हो, या फिर राज जी की सरकार के सचिवाले में बैठे हो, फाइल वर्क कर रहे हो, तो फिर वो sensitive assignment नहीं होगा, sensitive assignment को कभी-कभी field posting भी बोलते हैं, तो basically IPS के अंदर promotion के ल नहीं होने चाहिए, लेकिन यहाँ पे जो सुप्रीम कोड की bench बनी, जिसमें जस्टिस इंद्रा बेनरजी और MM सुंदरेश हैं, इन्होंने यह पूछाए कि यार पुलिस के अंदर तो cybercrime जैसे department भी होते हैं, यहाँ पे तो staff ही नहीं है, तो जो नए recruited IPS disabled है, कम से काम वाँ को cybercrime जैसे department में तो रखी सकते हो न, अगर Israeli army disabled persons को accommodate कर सकती, तो IPS क्यों नहीं कर सकता, यह submit किया senior advocate अर्विंद ततन, ने NGO National Platform for the Rights of Disabled के लिए, तो यह बहस इस समय पे Supreme Court में जारी है, ठीक है, most probably यहाँ पे केंदर की सरकार से सवाल पूछा जा रहा है, केंदर की सरकाल को यह यहाँ पे जवाब देना होगा, Supreme Court के जज़े यह बोल रहे हैं कि हम जानते हैं कि जो promotion होता है, वो promotion field posting के अधार पे होता है, but in any ways, कुछ assignments तो ऐसे होई सकते हैं, जहाँ पे आप disabled लोगों को accommodate कर सकता, अब यह सवाल पूछा यहाँ पे Supreme Court ने, let's see, यहाँ पे सरकार क्या ज लाउड नहीं है, तो आप इसमें क्यों नहीं आप लाउड कर रहे हो, तो यह question यहाँ पे पूछा गया है, ठीके ना वई, इस question को उठाया है, senior advocate, जो की Supreme Court में है, Mr. दतर साहब ने, किसके बहाव पे उठाया है, तो NGO National Platform for the Rights of Disabled के आधार के, आपके लोग पेटिशन पे कर दिया था, जो भी overall UPSC का एक्जाम दे रहा है कि UPSC, IPS, Indian Railway Protection, Force Services और दानिप्स, दिल्ली, दमनंद्यू, दादरा, नागरह विली, अन्दमाना, निकोबार, लक्षुदी पुलिस, इन सम्में overall physically fit candidate चाहिए, बढ़ अभी के लिए, प्रोवीजिनली disabled apply कर सकते हैं, हाला कि Supreme Court ने final decision नहीं लिया है, final decision सोच समझ के Supreme Court बाद में लेगा, कि हाँ भाई disabled को लाओ किया जा सकते हैं, नहीं किया सकते हैं, पिर अगला, पोतिन ने joint military deal attend किये चाइना और बाकियों साथ, जिये से बटू इंटरनेशनल रिशियस में नीज़ाप उकाम हैगी, तो रशियन प् अबजूद भी यहाँ पे रशिया, Eastern Russia में वार गेम्स कंडर्ट करवा रहा है, शायद रशिया यहाँ पे यह सिगनल भेजने की कोशिश कर रहा है कि बले हम यूक्रेन के साथ जंग लड़ रहे हैं, तब भी हमार रपस कोई सैनेको कमी नहीं हैं, यह जो वास्तोक 2022, East 2022 एक मंगोलिया, निकारगोवा, सीरिया, इन सब की आर्मीज यहाँ पे आके पार्टिसिपेट कर रही हैं, इन फैक्ट चाइना ने तो बड़े स्केल पे पार्टिसिपेट किया है, चाइना के 2000 ट्रूप्स, 300 मिलिटरी वहिकल्स, 21 कॉमबेट एरक्राफ्ट, 3 वार्शिप इन में पार्टिसिपेट कर रहे हैं, यह वही ड्रिल्स हैं जिसमें इंडिया ने सी ऑफ जापान वाले वर्जन में पार्टिसिपेट करने को मना कर दिया था, जापान की सेंसिटिविटी के चलते, बट ओवर और वाश्टक 2022 एकसाइस में इंडिया ने पार्टिसिपेट किया और रिसेंटली देखो तो रशिया और चाइना ने बहुत सारे जॉइंट वार गेम्स कंड़ट की जिसमें नैवल ड्रिल्स हैं पेट्रोल्स हैं लॉग रेंज बॉम्बर्स का इस्तमाल किया गया सी ओफ जापान में इस चाइना शी में तो यह सब चीजे हैं इन फैक्ट पि नेवी, आर्मी, एरफोर्स सब एक साथ यहां पे ओवर ओल पार्टिसिपेट कर रहा है और शायद यहां पे रशिया एक मैसेज भेजने कोशिश कर रहा है वेस्टन वर्ड को कि यह मत सोचो कि हम जंग लड़ रहे हैं तो हमारे पास वार गेम्स के लिए सोलजर्स नहीं है हमारे पास बहुत से सोलजर्स है अब इस कंटेक्स में अगर आप देखो तो मिस्टर पोतिन और चाइनीज प्रेजिडेंट जी जिंग पिंग ने बड़े स्ट्रॉंग लेवल पर पर स्ट्रेजिक पार्टनर्शिप कर रखी ठीक है वो सकता है कि आगे आने वाले समय में एक military alliance भी बना लें ये लोग वेल इन गुड तो रशिया के साथ चाइना इंगेज कर रहा है इसमें कोई डाउट नहीं है बट क्या इसका चाइना को नुकसान नहीं होगा क्या रशिया के साथ इंगेज करने के वैसे चाइनीज बिसनिसे को नुकसान नहीं होगा देखे बले ही चाइना की सरकार और चाइना की लीडर्स ओपनली रश्या के साथ इंगेज करतेığं नजरा रहे हूं, रश्या को लेके वेस्टरन कंटरीज को धंकियां देते हैं नजरा रहे हूं बट जो चाइनीज बिजनिसें ये इस ओवर और सिनारियो को अलग तरीके से देख रह तो यहाँ पर ऐसा बताया जा रहा है कि बहुत से Chinese business है जो रशिया के साथ economically engage करने को तयार नहीं है चोकि उनको पता है कि रशिया के साथ economically engage किया तो western markets shoot जाएंगे western markets shoot जाएंगे business ठप हो जाएगा इन फैक्ट रशिया चाइना के साथ इस हद तक जुड़ रहा है western sanctions को हटने के लिए कि आगे आने वाले समय में चाइना बहुत सारे terms dictate करने वाले रशिया को चाइना देखिए एक opportunistic country है जब रशिया का dependence चाइना के उपर बढ़ेगा तो चाइना dominant होगा overall चाइना यहाँ पे जो चाहेगा वो रशिया से करवाएगा Mr. Melvin, Neil Melvin, जो की head है International Security Studies के Royal United Services Institute in London के इनका यह बोलना है कि रशिया चाइना की जो dichotomy है जो दोस्ती है इसमें चाइना बहुत ज़ादा dominating partner होगा और रशिया से बहुत से concessions demand करेगा चाइना उसकी मदद करने के लिए पिर अगली news UN slams श्री लंका's rights records GS paper 2 में news आपको काम आएगी International institutions और human rights violation दोनों में श्री लंका का जो past human record है वो आज की श्री लंका की crisis के लिए responsible है ऐसा officially बोला है United Nations की human rights chief ने जो पहले श्री लंका ने human rights abuses की है economic crimes की है corruption क्या है उसकी वज़े से आज की date में श्री लंका collapse कर रहा है पहली बार ऐसा हुआ है कि किसी UN high commissioner for human rights ने साफ साफ बोला है कि past के human rights के चलते आज की date में श्री लंका की economically हालत खराब है और इसी लिए overall sustainable improvement के लिए श्री लंका को अपने underlying factors को address करना चाहिए खासकर ही जो human rights violation है इनको address करना चाहिए जो भी past में या present में human rights abuses हुए economic crimes हुए, corruptions हुए इनको बहुत sustainably और transparently address करने की जरुवत है श्री लंका को, अगर श्री लंका ऐसा करेगा तो जाके overall चीजें ground level पे ठीक कर पाएगा यह जो report prepare की गई है यह prepare की गई है by the office of my चले बैचलेट जो अपना term as United Nations human commissioner human rights commissioner complete कर चुकी है तो basically श्री लंका के अंदर जो अलग-अलग communities है बिसिकली यहाँ पे Muslims और तमिल्स की बात हो रही है यह लगातार democratic reforms की बात करती है accountability की बात करती है और इनके प्रती accountable होना जरूरी है श्री लंका की सरकार को श्री लंका की सरकार अगर इनके प्रती accountable होगी तब आगे आने वाले समय में sustainable development हो पाएगा देखें मैं आपको बता दूँ श्री लंका के अंदर तमिल्स और Muslims को थोड़ा बहुँ सेग्रिगेट किया गया वहाँ पे जो majority है वो सिन्हला बुद्धिस्ट है अब यह जो सिन्हला बुद्धिस्ट इन्होंने पहले तो राजा पाकसार्स को बहुत सपोर्ट किया जब economic crisis हुई तो इन्होंने राजा पाकसार्स को अपोस किया कहीं न कहीं जो तमिल्स और Muslims के अगेंस्ट अत्याचार हुआ है वो इसलिए तो हुआ है चुकि यह जो सिन्हलास है इनको पसंद नहीं आते हैं तमिल्स और Muslims अब वो अलग बात है कि जब economic crisis आ गई तो इन सिन्हलास ने राजा पाकसार्स के अगेंस्टी बवाल कर दिया तो एक country के लिए consolidate होना अपने आपको internally strong रखना बहुत ज़रूरी वो तभी रख सकते हैं जब आपकी minority safe feel करने तो इस context में रिपोर्ट तो आ गई है Human Rights Commission की इसके respect में श्रीलंका क्या जवाब देगा किस प्रकार का अपना attitude रखेगा वो आगे आने विले समय में पता चलेगा कल ही मैंने news में बताया था कि external accountability mechanism को श्रीलंका reject करेगा श्रीलंका अपने domestic constitutional reforms के तुरू चीज़ों को सही करेगा लेकिन जो civil war के victims हैं उनके family members का साफ साफ बोलना है कि हमें किसी भी domestic mechanism पर भरोसा नहीं है हम international intervention चाहते हैं किस अब तक international intervention हो जाएगा ये आगे आने विले समय में पता चलेगा इंडिया 7 प्लस annual growth and the reality सी रंगराजन साब नहीं पर आर्टिकल लिखा है और फॉर्मर जो गवर्नर है रिजर्व बैंक अप इंडिया के डी के शिर्वास्तो जो मतला स्कूल ओफ एकोनोमिस के साथ जुड़े हो है अब देखे किया क्या बाते बता रहे है नाशनल स्टेस्टिकल ओफिस ने रियर जीडिपी ग्रोथ quarter 1 of 2022 तेस रिलीस की ये निकल के 23.5% पहले प्रोवीजनल एस्टिमेट था RBI का 16.2% का इससे 2.7% कम निकल के 23.5% अब अगर जो अभी के लिए estimates है RBI के, NSO के बाकी quarters के जैसे 2nd quarter के लिए estimator 6.2% इन इकनामी बढ़ेगी 3rd quarter के लिए 4.1% 4 quarter के लिए 4% अगर इतनी इकनामी बढ़ती तो इंडिया के इकनामी टोटल 6.7% बढ़ने वाली 2022 तेसे अब overall अगर आप इस growth को pre-pandemic type period से discuss करो pre-covid GDP level अगर आप देखो तो quarter 1 of 2019-20 में GDP थी 35.5 लाग करो और quarter 1 of 2022-23 में ओरी 36.9 लाग करो तो actually में जो growth pre-covid pandemic level से दिख रही है वो दिख रही है 3.8% मतलब अभी भी हम COVID-19 के पूरे negative effects को compensate नहीं कर पाए है accommodate नहीं कर पाए है और सबसे खास बात यहाँ पर यह है कि इस साल जो overall 2022-23 जो overall growth है वो 6.7% expected है अगर इसको 7% बढ़ाना है 6.7% कब होगा जब यहाँ पर देखे लिख रखा है जब quarter 3rd और quarter 4 में growth होगी कितने की 4.1% और 4% की अगर quarter 3 और quarter 4 में आप growth कर लो कितने की 5% की तब जाके 7% overall 2022-23 में growth देखने को मिले गए अब उतनी growth हो पाएगी नहीं हो पाएगी आगे आनले सम्में पता चले अब इसी context में अगर देखा जाए तो जो 8 gross value added sectors है जैसे for example अगर आप public administration की बात करो तो जो first quarter की growth performance है वो average से 12.7% जाद है defense and other services में 26.3% जाद है trade, hotels, transport में 25.7% जाद है construction में 16.8% जाद है electricity, gas, water supply में 14.7% जाद है यह obvious ही बात है पिछले साल के comparison में बात हो रही है agricultural growth first quarter of 2022-23 में साढ़े 4% जाद है पिछले साल के comparison में manufacturing में growth 4.8% है overall growth से थोड़ा कम नज़र आ रही है लेकिन ये growth तो हमने compare की पिछले साल के first quarter से 2021-22 के first quarter से और 2021-22 में क्या हो रहा था बाई, pandemic effect था अगर इसको आप pre-covid level 2019-20 से compare करोगे तो आपको देखेगा कि ठीक है manufacturing तो बड़ी हुई नज़र आ रही है पांच परसंट घटता नज़र आ रहा है construction एक दसमलो दो परसंट बढ़ता नज़र आ रहा है तो construction एक दसमलो दो परसंट बढ़ा है manufacturing 7% बढ़ी है लेकिन trade hotel transport 15.5% घटा है उसके बाद कुछ और figure से private final consumption expenditure ये अगर आप देखो तो बढ़ रहा है और कुछ factors जिसे private final consumption expenditure gross fixed capital formation private final consumption expenditure मतलब की demand side में market में चीज़ों को consume करने के लिए सरकार की मदद के विना जितने भी लोगों ने आके market से चीज बगरा खरी दी इसको आप कह सकते हो private final consumption expenditure और gross fixed capital formation क्या हो गया कि बाई कितने capital का formation हुआ और कितना पैसा यहां पर public और private sector दोनों के साथ मिल के बनाया गया तो यह कही न कहीं improvement इन दो factors में होता नजरा आप यह याद रखेगा हम demand side की बात कर रहे है अगर बहुत detail में आप private final consumption expenditure समझना चाहते हो gross fixed capital formation समझना चाहते हो तो आपको मेरी रमेश सिंग एकनोमिक्स की वीडियो देखने पड़ेंगे ओवराल कुल मिला कि आप यह समझने जीजे कि demand side पे private final consumption expenditure और gross fixed capital formation इन दो metric के तुरू author यह बताने की कोशिश कर रहा है कि अगर आप इसको quarter one 2021 से compare करोगे 2022 ते इसकी figure सो बहुत ज़्यदा बड़े नज़र आएंगे लेकिन quarter one of 2019 बीस से compare करोगे तो उतना ज़्यादा बड़े हुए नज़र नहीं आएंगे और अगर आप quarter one 2022 ते इसकी trade hotel transport sector को quarter one 2019 बीस से compare कर रहे हो तो decrease देखने को मिल रहा है 15.5% प्रस एक और बहुत important चीज है contribution of net exports to real GDP growth net export क्या होता है कितना export आपने import से ज़्यादा किया अब ये तो आप सब को पता है कि इंडिया के अंदर import ज़्यादा होता है export कम होता है तो हम negative में चल रहे है trade deficit चल रही है तो ये जो trade deficit है ये जो negative net export है ये कही न कही हमारी economic credibility को नीचे गिराता है और आगे आने वाले समय में ये net export negative ही रहने वाला है ये एकदम से positive नहीं होगा चोकि international market में petrol coal के दाम बढ़ रहे हैं और petrol coal strategic चीज़े हैं ये हमें import करनी ही पढ़ेंगी और export definitely हमारा धीरे धीरे बढ़ रहा है पर एकदम से बढ़ता रहेगा ऐसा जरूरी नहीं है प्लस हम लोग intermediate goods को import करते हैं intermediate goods से हम लोग final product बनाते हैं और इन final products को हम लोग फिर export करते हैं तो इस context में intermediate goods का भी import इंडिया के अंदर बढ़ेगा तो long term में अगर बात की जाए तो long term मतलब अगले 3-4 अगर आप इसकी बात कर लो quarters की बात कर लो तो no doubt import बढ़ने वाला है export भी बढ़ेगा बढ़ उत्ती तेजी से नहीं बढ़ेगा जो net exports है वो negative रहने वाले हैं तो net exports negative रहने की वज़े से जो economic credibility है इंडिया की वो थोड़ी गिरेगी अब कुछ अच्छे statistics भी यहाँ पर बताया जा रहे है अगर आप headline manufacturing purchasing managers index देखें तो यह 8 months में सबसे ज़्यादा था July 2022 में 56.4 August में 56.2 PMI services 55.2 पे था July 2022 में मतलब overall services की बात कर लीजे managers index की बात कर लीजे 50 से ज़्यादा होता है जब यह purchasing managers index मतलब positive outlook है जो growth है जो बुक्री है जो market sentiment है वो positive दिख रहा है फिर अगर आप देखो तो जो schedule commercial banks है वो जो loan दे रहे है outstanding bank credit वो भी बढ़ रहा है fortnight जो 12 अगस 2022 आई है 15.3% outstanding bank credit बढ़ है मतलब जादा loans डोल आउट कर रही है bank मतलब positive economic sentiment देखने को मिल रहा है फिर जो gross goods and services tax collections है वो भी जादा है जोलाई 2022 में 1.49 lakh करोण है अगस 2022 में 1.43 lakh करोण थे तो in fact इस प्रकार से अगर आप देखो तो चीज़ां बढ़ती है नजर आ रही है लेकिन author end में एक बात बोल रहा है कि ये जो बढ़े हुए numbers आपको देखने को मिल रहे है शायद इसलिए देखने को मिल रहे है चुकि wholesale price index और consumer price index बढ़े हुए wholesale price index 10% से जादा चल रहा है और consumer price index 6-7% तो है तो overall चुकि inflation बढ़ा हुआ है तो बढ़े inflation के चलते हो सकता है ये economic activity आपको बढ़ी हुए नज़र आ रही हो actually मैं real terms में यहाँ पर हो सकता है growth कम हो तो कुल में लाके जो भी positive factors आपको यहाँ पर नज़र आए कहीं न के उनको inflation के साथ जोड़के quarter one of 2019-20 के साथ जोड़के एक real economic picture दिखाने की कोशिश कर रहा है और बोल रहा है कि यह numbers जितने ज़्यादा हमें नज़र आ रहे है शायद यह उतने ज़्यादा है नहीं तो यह basically यहाँ पर इस particular article का objective था समझने के perspective से रखिएगा जो भी figures रगारा code कियेगा उनको बहुत ज़्यादा कहीं लिखिएगा मत हां कुछ figures important है जैसे कि for example 2019 बीस के quarter one से इस बार की quarter के जो GDP figures हैं growth figures हैं जैसे NSO RBI की figures अब code कर सकते हो बट author जो हिंदू एडिटूरल के जो authors होते हैं उनके जो personal आप कहलो observations है on the basis of their figures वो मत code करिएगा किसी exam में इस article को लिखा है अब समझते हैं क्या बोल रहे है 7525 करोन का deep water project बन रहा है विजिनिजम केरला में ठीके न भई अब इसके चलते हैं अच्छा खासा ecological destruction हो रहा है पहली बात तो इस project को बनाने के लिए हजारों लोगों को उनके घर से अटाया गया उसके बाद इस project में क्या हो रहा है कि unsustainable तरीके से coastal infrastructure को बनाया जा रहा है और केरला की ecology को हो सकता है इससे बहुत नुक्सान पहुचे चुकि केरला एक coastal state है coastal light economy है इसकी तो अगर यहाँ पे coastal इलाकोस में problem create की जाएगी तो long term में केरला को नुक्सान पहुचा सकता है इसलिए बहुत जरूरी है कि हम अपने coastal management को sustainable track पे लेके हैं अब actually मैं क्या point out करने की कोशिश कर रहे हैं देखें no doubt दुनिया में बहुत सी countries यह सिंगापूर, शांगाई, दुबई इन्होंने अपने port का फायदा उठा के जबरदस्त पैसा कमाया है दुबई तो एक port hub है जबरदस्त income है दुनिया भर में, countries में यह जो दुबई जैसे ports हैं यह overall जो businesses हैं दुबई का जो domestic market है वो इतना बड़ा नहीं है लेकिन दुबई एक transit hub की तरह काम करता है तो कहीं से कहीं सामान भीजना हो बहुत chances हैं कि दुबई में हो सकता उसका एक transit hub हो तो इस प्रकार का ही कोई एक port इंडिया भी बनाना चाहता है तो approach अच्छी है विजिनिजम की अगर आप बात करो तो अगर आप देखो तो यह इंडिया है यहाँ केरला है तो यह जो केरला है यह अगर आप इस्ट में चले जाओ चाए वेस्ट में चले जाओ इस्ट वेस्ट की जो sea lines है ना इनमें बहुत ही आप कहलो जबरदस cowspect की तरह यह विजिनिजम का कैरला का पोर्ट निकल के आता है इस्ट post shipping routes में अगर किसी भी ship को रोखना हो loading unloading करनी हो तो विजिनिजम पोर्ट को इस्तवाल किया जा सकता है विजिनिजम पोर्ट के पास गहराई भी 20 मिटर की अच्छी खासी है तो बड़े वैसल्स यहाँ पर आके डॉक कर सकते हैं तो no doubt यहाँ पर विजिनिजम बोर्ट को डेवलब करना एक अच्छा option है अब आजाते हैं finances पर केरला की सरकार overall विजिनिजम पोर्ट का 67% financing बियर कर रहा है और बाकी जो 33% financing हो गई वो concessionaire बियर करेगा अब आप बोलोगे concessionaire कौन होता है तो देखिए पोर्ट को सीधे-सीधे केरला की सरकार नहीं चलाएगी पोर्ट को चलाने के लिए हमें एक आपके लोग commercial private enterprise चाहिए जिसको पोर्ट business में ठीक ठाक experience हो जिसको एक्चुली में पोर्ट चलाना आता हो जो shipping lines के साथ overall coordinate कर सके अलग-अलग importers, exporters और custom brokers के साथ अपना coordination बिठा सके तो केरला की सरकार ने 60% खर्चे पे विजिनिजम पोर्ट बनाया बाकी 33% खर्चा करेगा concessionaire concessionaire बीच में यहां पे निकल के आ रहा था आदानी विजिनिजम पोर्ट प्रवेट लिम्टेड आदानी विजिनिजम पोर्ट प्रवेट लिम्टेड ने ये बोला कि बचा हुआ 33% पैसा हम तब इसमें खर्च करेंगे अगर हमारी कुछ मांगे पूरी हो जैसे कि यहां पे crime infrastructure property बनाई जाए कुछ बेसिकली ऐसी demands रगदी जो केरला की सरकार के ओपर financially काफी heavy पड़ेंगी तो already इस port project का 67% 2 by 3 खर्चा आपकी केरला की सरकार उठा रही है बचा 33% खर्चा उठा रही है पोर्ट के objective को देखें हम यहां पे profit element भी देखेंगे लगबग साड़े 300 families ने इस particular port बलने के चलते जो coastal erosion हुआ उसके वज़े से अपना घर खो दिया हमें पता ही कि आज की डेट में coastal erosion और extreme cyclonic events बढ़ चुके हैं ये extreme cyclonic events और coastal erosion problem create करते हैं चाइना, केनिया और वेतनाम में जो भी port projects implement हुएं उन्होंने बड़े scale पे resettlement किया है livelihood outlets को effect किया तो इस प्रकार के port projects ecology destroy करते हैं nature में बड़े hazard की तरह उभर के सामने आते हैं marine life के उपर destruction ले के आ सकते हैं local population के livelihoods को destroy कर सकते हैं विशाखा, पटनम और चिन्नाई ने दिखाया है कि किस प्रकार से siltation, coastal erosion, accretion कई न कई harbour channels को deepen कर सकता है ecological sensitive areas को बरबाद कर सकता है तो economic growth को लाने के लिए socio economic sustainability को लाने के लिए हमें safe guards भी यहाँ पे लाने पड़ेंगे एक 2017 की study ने यह बताया था कि shoreline और marine ecosystem बहुत हद तक breakwater और dredging के चलते danger में है तो कहीं न कहीं project side को बनाने में finances के साथ साथ coastal management बहुत important role play करता है अगर returns की बात की जाए तो यह बताया जा रहा है कि केरला की सरकार को 3.7% का फाइदा होगा इस port से और जो concessionaire है आदानी विंजम पोर्ट प्रविट इंप्रेस को 15% का फाइदा होगा तो basically आदानी concessionaire जो 33% पैसा लगा रहा है इसको return मिलेगा 15% का on an average साला ना वहीं पे केरला की सरकार जो 67% पैसा लगा रही इसको return मिलेगा 3.7% का तो यहाँ पे extraordinary तरीके से करला की सरकार ने finances को बियर किया जादा profit कमाया concessionaire ने उसके ओपर से heavy human toll आया उसके ओपर से यहाँ पे socio economic sustainability पे सवाल उठाया जा रहा है जो coastal management है जो coastal ecosystem है वो इसकी वज़े से तबाह हो रहा है फिर overall जिस विजिनिजम पुवार स्ट्रेच पे यह विजिनिजम पोर्ट बनाये यह एक biodiversity hot spot है तो यहाँ पे इस पोर्ट के बनने के चलते जो marine protected area है वो destroy हो रहा है फिर इस project के लिए जो environmental impact assessment कराया गया था मई 2013 में इसको बहुत हथा criticize किया गया है चुकि इसमें बहुत सारे factual errors बताये जा रहे हैं तो यह सब चीजे हैं फिर western gharts के अंदर दो hillों को काट के जो आप के लो मलबा था उस मलबे से विजिनिजम पोर्ट को बनाये गया तो western gharts के अगर आप पूरे के पूरे hill काट दोगे तो उसके भी तो ecological consequences निकल के आएंगे उन ecological consequences को कौन जेलेगा तो यह सब बाते में overall बताई जा रही है अभी एक study publish हुई जिसने बताया कि 2006 से लेके 2020 के time period में तिरुवनन पुरम कोस्ट का 650 एकड का इलाका लगबग 2.62 स्क्वाइर किलोमेटर का इलाका समुंदर के अंदर चला गया इस level पे समुंदर इस समय पे dominant हो रखा है rate of erosion इतना जादा हाई है तो ये सब चीज़ें क्यों हो रही हैं ये सब चीज़ें इसलिए हो रही ही जो कि over proper तरीके से monitoring नहीं हो रही है जो coastal development किया रहा है वो sustainable तरीके से नहीं किया जा रहा है अभी latest storyline report निकली किसके दौरा National Institute of Ocean Technology के दौरा बीच profile और satellite analysis यहां पे की गई इससे पता चला है कि जो port का northern coast है पुन्थूरा, वलिया थूरा, शानमुगम वेली यहां पे बहुत significant amount of erosion देखने को मिला है तो ये सब चीज़ें overall आपको यहां पे नजर आ रही है anthropogenic climate change भी यहां पे Indian coast को खाड़ रहा है sea levels बहुत तेजी से rise कर रहे हैं ये सब overall factors यहां पे निकल के आ रहे है अब इन सब चीज़ों की cost कौन बढ़ेगा environmental regulation में एक bedrock principle यह माना जाता है कि जो उस particular project को develop कर रहा है जो companies को develop कर रही है वो यहां पे particular project के cost को environmental cost को overall बेर करेगा लेकिन actually मैं ऐसा होता नहीं है दुनिया भर के countries development के लिए आपके लोग लिव क्रेटिव offers देते हैं बड़े-बड़े corporations को और बड़े-बड़े corporations यहां पे development करते हैं लेकिन जब development करते हैं तो यह शर्त रखते हैं कि हम इसके logical consequences नहीं उठाएंगे जैसे for example modern और फाइजर इन्होंने इंडिया के अंदर अपनी vaccine बेचने से पहले सरकार के ओपर एक condition रख दी कि अगर कोई side effect आता है तो हम responsible नहीं है उसी प्रकार से जो private developers होते हैं वो कोई environmental responsibility को नहीं उठाते हैं जैसे कि for example अगर आप बात करो तो bravest mining and resources यह आदानी की unit है उस्टेलिया में जो कार माइकल thermal coal mine है Queensland गैलीली बेसिन में जो की आप कहलो कि जो coral reef है उस्टेलिया की उसको बरबात कर रही है great barrier reef को इस कार माइकल coal mining से जो भी कोईला पैदा कर रही है particular company दुनिया भर में export कर रही है क्या जो environmental damage हो रहा है उसके लिए no doubt एक आप कहलो subsidy या एक lump sum amount आदानी की unit दे रही होगी पर कल की date में इसकी वे से जितना भी ecological damage होता मालो millions of billions of dollars में निकल आता तो क्या उसको आदानी भरेगा ओविसी नहीं भरेगा यह इनके agreement में लिखा हुआ होगा फिर टाटा मुंद्रा कोल पांड बना 4150 मेगा वाट का इसके चलते जो green house gas emissions हुए क्या इसके proper ecological outcomes को टाटा मुंद्रा वाले भरेंगे और विसी बात नहीं भरेंगे तो भले ही environment का bedrock principle है कि जो project developer है वो उसकी सारी ecological consequences को bear करेगा but actual में ground developer ऐसा होता नहीं है और उसके चलते हैं अगर आप देखो तो development होता तो है बट वो sustainable नहीं होता और जब development sustainable नहीं है तो biology, ecology, oceanography, environment, climate change ये सब कही न कहीं havoc cross करेगा और वो हमारे उपर कैसे न कैसे निकल के आएगा COVID-19 के infection ने पूरी दुनिया को गुठने बिला के रग दिया और climate crisis उससे आसान नहीं है तो हमें एक Turkish proverb को मानना चाहिए no matter how far you have gone on the wrong road turn back, कितना भी गलत road पे आप आगे निकल जाओ वापस आजाओ ये हमारी मानने तम तब ये हमारी सोच होनी चाहिए ठीके ना लेकिन actually में क्या सोच follow हो रही environmental crisis में, environmental damage में मिलकुल आगे बढ़ते चले जा रहे हैं लेकि तब भी वापस लॉट के नहीं हा रहे है हमको लग रहा है कि नहीं हम सही रास्ते पे जा रहे है और हम चलते ही जा रहे है ठीके बई तो ये था बई आगे चलते हैं the burden that woman bear कादंबरी शाह और श्रियास नारला ने इस पर्टिकुलर आर्टिकल को लेखा रहे है बंदरा अगस्त को जब सारे घर जंडा रोहन कर रहे थे तो मालती नाम की एक औरत 500 मीटर दूर जाके अपने घर से पानी भर के लाके आ रही थी इसके लोकालिटी में 500 मीटर दूर जो वाटर सप्लाई आती हो दिन में दो घंटे के ले आती है और दिन में दो बार आती है और इस विलेज में 10,000 रेजिदेंस रहते हैं और वहाँ पे जाके लाइन लगाने के बाद भी मालती को कोई गरंटी नहीं है कि पानी मिलेगा एक घंटे से अंदर में 10 से 12 भरे हुए वेसल से मालती अपने घरें पहुचाती इसके घर में इसके बच्चे, इसका हस्जमेंट, इसके इनलॉस रहते हैं तो सब के लिए घडे में पानी बर के लेके आती है मालती अब आप समझ सकते हो ये ड्रजरी है मतलब बिलकुल बुरी तरीके है काम है आज की डेट में हम जैसे लोग जो घरों में रहते हैं जहाँ पे टैप आन कर दिया जाए तो पानी आने लगता है ये एक लगजरी है इंडिया के अंदर मालती जैसे लोगों के लिए सोचिए मालती को अगर लाइफ में एक ऐसी चीज मिल जाए कि उसके घर में टैप आजा पानी निकलने लगे तो उसकी तो आधी परिसानी स्वाल हो जाएगी ऐसा लगेगा उसको मालती की जैसी इंडिया में 75% औरते हैं जो रोज टाइम कंजूमिंग अफर्ट्स करती है अपनी फैमिली के लिए पानी लाने के लिए ये NFHS 5 की सर्वे बोलती है और ये सिर्फ डजरी पानी तक लिम्टेड नहीं है कभी-कभी फ्यूल लेने जाना पड़ता है केर-गिरिण करनी पड़ती घर में कोई बूड़ा है बच्चा है उनका ध्यान रखना रेपिटेटिव टास्क करने पड़ेंगे वाटर भरके लाना है फ्यूल भरके लाना है इसी माल्ती के घर में अगर आप देखो तो प्रधान मंत्री उजला योजना के अंदर LPG सिलिंडर दिया गया है लेकिन कई बार ये LPG सिलिंडर फिल नहीं हो पाता है तो उस केस में माल्ती को फायर वूड लकडियां लेने भी जाना पड़ता है 52% डूरल इंडिया काउंसल अफ एनर्जी इन्वार्मेंट वाटर रिपोर्ट 2021 के हिसाब से लकडियां डोके लाता है खाना बनाने के लिए आप जिसके LPG सिलिंडर आ गये हैं और LPG सिलिंडर आराम से रिफिल हो जाते हैं वहाँ पे जरूरत नहीं पड़ती बढ़ कभी न कभी एक ऐसा समय आता है जब उसको लकडियां लेके आना पड़ता है हला कि लकडियी की रिस्पेक्टिव बाल लाज़ा तो मालती हफते में दो बार या एक बार जाती है ज़्यातर उसकी जो मदर है उसने अपने समय पे हर दिन में एक घंटा खर्च किया लकडियां लाने पे लेकिन मालती हफते में एक या दो बार जाती है थैंक्स टू प्रधान मंत्री उज्जुला योजना गैस सिलिंडर्स के अभी एक बड़ा टास्क है मालती जब छोटी थी अभी तो खेर वो एक प्रॉपर मैरिड लेडी है लेकिन जब वो छोटी थी अल्मोस्ट शादी होने वाली थी प्री टीन स्टेज में थी जब इंडिया की इंडिपेंडेंस को 50 साल हुए थी 1997 की बात हो रही है तब भी मालती ओवरॉल अपनी मा के साथ हैंड़ पं के पास जाती थी लाइन लगाती थी हैंड़ पं से पानी आया तो भर लिए और अगर पानी नहीं आया तो धाई किलोमेटर दूर एक पबलिक वैल था वहाँ पी जाके लंबी क्यूज भर के गंदी कॉलिटी का पानी लाना पड़ता था इनके घर के पास एक वेल था लेकिन वो अपर कास्ट का वेल था तो कास्टिजम के चलते उनसे इनको पानी नी भरनी दिया जाता था तो इस प्रकार की प्रॉब्लम्स डेली की बेसिस पे इंडिया में वुमिन को जहिलनी पड़ती है ये ड्रजरी है उनके लिए पिर इन लोगों के घर में जादा तर केसिस में रेफ्रिजिरेटर नहीं पाया जाता है तो फ्रिज ना पाने की वैसे डेली के बेसिस पे इनको सबजियां वगरा लेने जाना पड़ता है जो कि अगर दो दिन की सबजियां ले आएंगे तो सबजी एक दिन बाद या दो दिन बाद अमूमन खराब हो जाती है तो फ्रेश मील्स बनाने के लिए रोज के बैसेस पे सबजी बगरा लेके आना तो ये सब कहीं न कई मालती के उपर प्रेशर डाल रहा है अब मालती अपनी घर की इंकम को बढ़ाने के लिए एक सिलाई मशीन खरीदना चाहती सुइंग मशीन तो नई गॉर्मेंट स्कीम के अंदर सुइंग मशीन लेना आसान नहीं है पर मालनों मिल भी जाती है तो भी सारा काम करने के बाद जब सब सो जाएंगे तब मालती को 2-3 घंटा सुइंग मशीन पर काम करना पड़ेगा ताकि अपने घर वालों के लिए थोड़ा और पैसा कमा सके तो ये जो ड्रजरी है ये मालती को छोटे से परिशान करें और ऐसे करोणों ओड़ते हैं जो इस प्रकार की ड्रजरी से सफर कर रही है इस प्रकार की ड्रजरी को स्कूलिंग से दूर किया सकता है चुकि अगर पढ़ी लिखी होगी मालती जैसी लेडीज तो वो कुछ ना कुछ अच्छा कर सकती है ऐसा हम एक्सपेक्ट करते हैं लेकिन यूनिवर्सल एजुकेशन प्रॉमिस ज़रूर की गई गर्स के लिए जो मीडियन इयर्स ऑफ स्कूलिंग है वो है 4.9 इयर्स बॉइस के लिए 7.3 इयर्स है तो कहीं न कहीं अभी भी हमारे सोशल पैरमीटर्स गर्स को बॉइक के रिस्पेक्ट में डिसडवांटेज रखते हैं इसको हटाने की ज़रूरत है इस स्पेसिफिक गॉवर्मेंट इंटर्मेंशन लाने की ज़रूरत है जिसके चलते डॉमेस्टिक ड्रजरी ना करनी पड़े वुमेन को इनको पानी भरने ना जाना पड़े फ्यूल लेने ना जाना पड़े तो घर का कैसे काम होगा तो अगर आप सोशल मैंडसेट बदलोगे तो घर की औरतों को इनी घर के आदमियों के ओपर भी रिस्पॉंसिबिल्टी होगी की फ्यूल वगरा लेके आए जो प्रोग्रेसिव किसम के लोग होते हैं मेल मेंबर्स वो अव्विसी बात से समझते हैं अगर एक लेड़ी कुछ काम का काम कर रही है तो मैं उसका काम कर दोंगी तो मदद मिल जाएगी बढ़ कहीं न कहीं हमारे सोशल पेरामीटर के चलते वोमेन को ही ये पूरा एक्स्टोर्णरी बर्डन जहिलना पड़ता है यहाँ पर दो तीन सरीकेस देखना है एक तो सोशल आपको सेटप बदलना पड़ेगा कि मेन वोमेन के बराबर रिस्पॉंसिबिल्टी ले दूसरा आपको ये देखना पड़ेगा कि सरकार इस प्रकार की स्कीम से लेके आए कि फ्यूल पानी जैसी चीजों को भरने के लिए ओवराल दूर ना जाना पड़े अभी टैप वाटर को घर तक पहुँचाने के लिए सरकार ने स्कीम लाँच की नीचे कमेंट बॉक्स में बताओ स्कीम का नाम क्या है टैप वाटर हर घर तक पहुँचे इसके लिए भारत सरकार दौरा लाँच के लिए स्कीम का नाम क्या है नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए तो ये सब बाते हैं ओवराल कुछ बता रही है फिर आप देखिए अशोका उन्वर्स्टी के अश्वनी देश पांड़े यहाँ पे कुछ आप के लो अच्छी आनी चाहिए ऐसा हम सोच लकते हैं अंधर कदेश को पहली रैंक मिलीती इस ओव डूइंग बिसनेस इंडेक्स 2020 में बहुत सारे रिफॉर्म्स यहाँ पर YSR कॉंग्रेस पाटी ने इंप्लिमेंट किये हैं जिसके चलते आंधर प्रदेश में इस ओफ डूइंग बिसनेस आसान लग रहा है लेकिन फिर भी ऐसा बताया जाता है कि आंधर प्रदेश में अभी भी इंडस्ट्रिल इंफरस्ट्रक्चर नेबरिंग स्टेट से कम है जैसे तेलांगना तमिलनाडू करनाटका से अगर आप आंधर प्रदेश को कम्पेर करोगे तो इंडस्ट्रे इंफरस्ट्रक्चर में कहीं न कहीं आंधर प्रदेश पीछे रह जाता है आंधर प्रदेश ने अपने आपको ट्रैक पिलाने के लिए Logistic Policy 2022-27 launch किया इसको आप प्रदान मंत्री जी की PM गत्ती शक्ती प्रोग्राम के साथ मिला दो PM गत्ती प्रोग्राम क्या है Multimodal Connectivity to Industrial Economic Zone तो किसी भी राज जी के अंदर कोई Industrial Economic Zone है उस Economic Zone को आप आउटसकर्ड के एरिया से इस प्रकार से Connect करदों की Logistic Logo का Movement, सामान का Movement, Services का Movement आसान हो जाए तो इससे क्या होगा? इससे होगा ये कि Overall Interconnectivity बढ़ेगी और Interconnectivity से Economic Development आती है तो तेलांगना की सरकार की Logistic Policy है वो Logistics में Efficiency रहना चाहती है कि असा Strong Regulatory और Institutional Framework बनाना चाहती है ताकि जो Industrial इलाके हैं उनकी Outstards के इलाके से जो Connectivity हो बहतर हो सके अगर ये Connectivity बहतर होगी Infrastructure अच्छा होगा तो आंधर प्रदेश Inclusive और Expensive Scale पे बढ़ सकेगा एक State Logistics Plan मना रही है सरकार आंधर प्रदेश की Department of Promotion of Industry and Internal Trade के Guidelines के इसाब से इसके लिए एक Impowered Group of Secretary बनाया गया है National Master Plan के साथ इसको Align करने के लिए तो और अब कह सकते हो कि आंधर प्रदेश की सरकार बहुत से initiatives ले रही है Logistics के फील्ड में Infrastructure के फील्ड में Industrialization के फील्ड में एक Development Hub की तरह उभर के आ सके एक इस्टफ ऐसा यह है कि Multimodal Logistics Park बनाये जा रहे है Krishna पटम में Vishakha पटनम में Anantapur में Koparthi में Kडपा डिस्टिक्ट में आते हैं फिराजा मुंद्रियों काकी नाड़ा के बीच में भी इस प्रकार के Multimodal Logistics Park बनाये जा रहे है तो यह overall यहाँ पे इस पर्टिकुलर आर्टिकल में दोतीन चीज़ें बताएगी मतलब आंद्रपदेश किस प्रकार से डेवलप करा है अच्छा आंद्रपदेश में चिन्नई विशाका पटनम कॉरिडोर चिन्नई बंगलूरू और हैदराबाद बंगलूरू इंडस्टियल कॉरिडोर यह कुछ ऐसे इंडस्टियल कॉरिडोर से जो की बहुत हद तक इंफरस्ट्रक्चर में डेवलप हो चुके हैं और अभी कुछ डेवलप्मेंट बाकी है तो developed हो भी चुके है उनमें development हो भी रही है तो ये सारे projects आंद्रप्रदेश की development में push दे सकते हैं फिर बहुत सारे railway projects भी बनाये जारे हैं आंद्रप्रदेश के जैसे 309 km लंबी श्रीकालाहस्ती नाधीकुडा railway line मनायी जारी है जो कि South Central Railway के अंदर आती है तो no doubt इस प्रकार के जो developmental projects हैं वो आगे आने वाले समय में आंधर प्रदेश को एक developmental push दे सकते हैं इसमें राज्य की सरकार और केंदर की सरकार दोनों अपना major role play कर रही है हाँ इसमें बहुत सारा land acquisition करना है, खर्चा करना है वो खर्चा केंदर की सरकार को राज्य की सरकार को आपस में बाठना पड़ेगा ये logistic policy PM गतिशक्ति प्रोग्राम के confrontation में ना है उसके साथ synchronize किया जा सके, इसके लिए राज्य की सरकार केंदर की सरकार को मिल के काम करना चाहिए ये सब बातें overall यहाँ पर बताई गई है ठीक है बई, फिर trial by fire Liz trust को conservative party के बहाफ पे foreign secretary थी, प्राइम मिनिस्टर बना दिया गया यूके का अपने आप में यूके की प्राइम मिनिस्टर ये तब बन रही है जब energy cost यूके में all time high है यूकेन के war ने सब कुछ हिला के रख दिया है मॉस्को का belligerence बढ़ा हुआ है overall अब देखो तो conservative party के अंदर कोई बहुत comprehensive majority नहीं मिली Liz trust को Liz trust को 81,326 party members ने support किया Rishi Sunak को 60,399 ने support किया in fact 80% conservative party की members ने यहाँ पे voting की है 50% vote भी नहीं मिले हैं यहाँ पे Liz trust को vote भी नहीं ले पाई हैं लेकिन उसके बाद भी यहाँ पे PM बनी है इसका मतलब यह है कि आगे आने वाले समय में Liz trust को बहुत हद तक conservative party के members का support सबसे पहले अपने पास कीजना पढ़ेगा Liz trust के जो कुछ economic fundamentals है इस बात को लेके conservative party के members नाराज हो सकते हैं जैसे कि tax cut करेंगे 30 billion pounds का 30 billion pounds का tax cut यहाँ पे करने का प्लान कर रही है Liz trust National insurance के rise को reverse करने की बात कर रही है Energy bills को थोड़ा कम करने की बात कर रही है Corporation tax के बढ़ाने के against है मतलब कम करने की बात कर रही है Corporation tax को तो इस प्रकार के जो business decisions है Liz trust के No doubt यह domestic economy को boost करेंगे लेकिन जो conservative तबका है वो इसके लिए ready नहीं होगा तो conservative party के अंदर ही बहुत सारे लोग यहाँ पे Liz trust को approach करेंगे तो Liz trust के लिए आगे आनल 7 problem होने रही तो Liz trust के लिए सबसे बड़ी problem यह है कि इनको conservative party के अंदर ही बहुत बड़े तबके को समझाना पड़ेगा कि हाँ बढ़ी मेरी यह policies सही है और actually में Liz trust की जो आपके लोग politics है उसमें एक बड़ा अच्छा element यह है कि यह adaptable है इनको बहुत adaptable बता जाता है बतलब पहले liberal democrat थी फिर conservative में आ गई फिर पहले ब्रेजिट को support कर रही थी लेकिन फिर बाद में उनको बोला कि ठीक हम ब्रेजिट के अंदर रहे लेंगे फिर यह Boris Johnson की inner party circle से बड़ी important member थी लेकिन जब Boris Johnson के against opposition आया तो इन्होंने अपने आपको side कर लिया तो ना बहुत ज़दा against रही ना बहुत ज़दा favor में रही तो political headwinds के हिसाब से अपने आपको adapt कर लेती है list trust ये list trust के लिए अच्छा बताया जाता है अब बहुत सारे लोग तो इस तरीके की चीज़को बिन पेंदी का लोटा बोलेंगे कि बाई जिस तरफ हवा वेरी है उस तरफ लड़क गए लेकिन politics में adapt करना बहुत ज़रूरी आप एक बिल्कुल hard line stance politics में लेकर नहीं चल सकते चुकि politics में hard line stance कोई tolerate करता नहीं ठीक है बाई तो ये था आज का editorial discussion दोस्तों I hope आपको पसंद आए अपने view point नीचे comment box में देके जाहिएगा जादा से जादा लोग साथ वीडियो को शेर करिएगा I hope आपको वीडियो पसंद आए Have a great day, goodbye, ध्यान रखिये